Hi hello guys, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज फिर एक न्यू रेसिपी लेके आई हूँ, आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। और यदि आपको कोई कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगी। तो देखिए मेरा वीडियो।
तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं badam milk shake. Badam milk shake किसको पीना नहीं पसंद, ज़्यादातर सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है। और हम कई बार क्या होता है कि मार्केट से पी के आते हैं और मार्केट में बहुत ज़्यादा महंगा भी मिलता है, लेकिन लगता बहुत ही टेस्टी है। तो टेस्टी तो होता है, लेकिन हम सभी को ये थोड़ी पता होता है कि इसमें क्या क्या चीज़ें डाली गई है, क्या चीज़ प्योर है, क्या मिलावट है, ये हमें बिल्कुल भी खबर नहीं होती है। तो हम बिल्कुल ऐसा बादाम मिल्क शेक बनाने वाले हैं, बिल्कुल मतलब प्योर होने वाला है, ना कोई इसमें मिलावट होएगी और टेस्ट बिल्कुल मार्केट का जैसा आएगा। तो बनाना बहुत ही इसका आसान है, इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो मेरे बताए तरीके से आप बनाएगा, आपका बादाम मिल्क शेक बिल्कुल परफेक्ट बनने वाला है, बिल्कुल बाजार जैसा इसमें टेस्ट आने वाला है। तो चलो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। तो उसके लिए आपको क्या लेना है, बादाम। तो बादाम है आपको भीगी वाली ही लेनी है, सूखी वाली बादाम मत लीजिएगा। तो इसको मैंने रात भर के लिए भिगोने के लिए रख दिया था। यदि आप बादाम को भिगोना भूल गए हो तो एक घंटे के लिए आप गर्म पानी में भिगो के रख दीजिएगा, आपकी बादाम है बहुत ही अच्छे से भीग के रेडी हो जाएगी और छीलना भी बहुत ही आसान होगा यदि गर्म पानी में भिगो के रखोगे। तो ये मैंने ओवरनाइट भिगो के रखी थी। ओवरनाइट जो भिगो के रखते हैं ना, वो अच्छे से ठंडक देती है, हमारे शरीर के लिए अच्छी होती है। तो इस तरह से बादाम हम छील लेंगे। और इधर मैंने एक लिया है सॉस पैन, यानी एक ले लेना है आपको भगोना या कुछ भी ले लीजिएगा जिसमें आप बना रहे हो। तो इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाला था, पहले से मैंने थोड़ा सा पानी डाला हुआ था और इसमें मैंने दूध डाल दिया है। बफेलो वाला दूध लिया है मैंने। बफेलो वाला दूध में क्या होता है कि फुल फैट दूध होता है और फिर बाद में इसमें पानी भी अच्छे से समा जाता है। चाहे इसमें बराबर का पानी डाल दीजिए तो इसमें पानी अच्छे से समा जाता है। तो मैंने बफेलो वाला दूध लिया है, आप टोन मिल्क वाला भी ले सकते हो, जो लो फैट वाला था ना वो भी ले सकते हो। थोड़ा सा दूध मैंने और डाल दिया है, तो आधा लीटर दूध मैंने इसमें लिया है। तो इसमें पानी मैं डाल दूंगी थोड़ा सा, मैंने आधा कप के लगभग पहले डाल दिया था और आधे गिलास के लगभग, तो इसमें मान लीजिए एक से दो गिलास के लगभग मैं पानी डाल दूंगी। तो ये मतलब आधा किलो दूध था, पौन किलो दूध के लगभग ये हो जाएगा। तो इतना लीटर दूध ये हो जाएगा। तो ये अब मैं क्या करने वाले, इसको गर्म करने वाले। तो कच्चा दूध की जगह आप जैसे पका हुआ दूध और ठंडा किया हुआ दूध भी ले सकते हो। तो इधर मैंने बादाम यहाँ डाल के इसमें पीस लिए ग्राइंडर जार में, बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका बना लेना है। बादाम छील के और मैंने इसमें पीस लिए ग्राइंडर जार में। तो अच्छे से पीस गई है, बिल्कुल फाइन पेस्ट इन बादामों का होना चाहिए। तो देख सकते हो गाइस, इस तरह की कुछ कंसिस्टेंसी इसमें नज़र आ रही है। तो इस तरह का हमारा बिल्कुल बैटर बन गया है। बादाम को हम इसमें डालेंगे तो बिल्कुल चिकना सा बैटर बन बन के रेडी होना चाहिए।
तो ये क्या होगा कि इसमें थिकनेस अच्छे से लाएगा। तो अभी थोड़ा सा पकने लगा है दूध हमारा। तो दूध आपका कच्चा ले रहे हो या पका हुआ ले रहे हो, जैसे आपका पकने लगे उसके थोड़ी देर बाद में ही आपको बादाम डाल देना है। जो बादाम का पेस्ट बना रखा है ना वो डाल देना। तो ये मेरा पकना स्टार्ट हो गया था, तो मैंने क्या किया, बादाम इसी टाइम डाल दिए। तो इससे क्या होगा कि बादाम का पेस्ट है ना अच्छे से पक जाएगा और इसमें फूल जाएगा, अच्छे से फूल जाएगा। तो इसलिए मैंने इसी टाइम बादाम इसमें डाल दी, बादाम का पेस्ट डाल दिया और थोड़ा सा पानी इसमें, पानी आनी डाल के और इसमें डाल दिया, क्योंकि बादाम जार में बिल्कुल भी लगी नहीं रहनी चाहिए। आप सभी को पता है कि बादाम बहुत ज़्यादा महंगी आती है, तो ड्राई फ्रूट सभी बहुत ही महंगे पड़ते हैं, तो इसलिए आपको बिल्कुल भी जार में नहीं लगा रहना चाहिए। उसमें थोड़ा सा पानी डाल के और पूरा इसमें डाल दीजिए। अब इसको हम थोड़े सी देर तक चला लेंगे कि ताकि हमारा बादाम है ना जो पेस्ट वो अच्छे से पक जाए। अब मैं एक कप लूँगी और उसमें निकालूंगी, मैं इसमें दूध निकालूंगी, हल्का सा दूध इसमें हम निकालेंगे। तो दूध हम क्यों निकाल रहे हैं वो आपको आगे पता चल जाएगा। तो दूध इसमें थोड़ा सा निकाल के मैं कप में रख ले रही हूँ साइड में। तो इसमें मैं क्या डालने वाली हूँ, वेलेना फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर। तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी हम आप डाल दोगे इसमें कस्टर्ड तो वो क्या है कि मिल्क शेक की जगह आपका रबड़ी बन के रेडी हो जाएगा और वो ज़्यादा जो थिकनेस में होता है ना वो ज़्यादा टेस्टी भी नहीं लगता और फिर फिर पूरा कस्टर्ड कस्टर्ड का टेस्ट आता है, बादाम का कम टेस्ट आता है, कस्टर्ड का ज़्यादा टेस्ट आता है। तो इसीलिए आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, आपको ज़्यादा थिक पसंद है या ज़्यादा पतला पसंद है। ना तो मेरा ज़्यादा पतला मैं बनाने वाली हूँ, ना ही ज़्यादा गाढ़ा बनाने वाली हूँ, और ना ही ज़्यादा थिन या ना ही ज़्यादा जो गाढ़ा होता है ना थिकनेस में होता है वो नहीं बनाने वाली। तो इसलिए मैंने एक चम्मच ही फुल भर के इसमें डाला है और इसमें अच्छे से मिला लेना है। दूध आपका गर्म ही होना चाहिए, उसमें कस्टर्ड मिलाइएगा। यदि ठंडे दूध में आप मिलाओगे ना तो उसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो इसलिए अब ये हमारा दूध पकने लगा है, बादाम इसमें पक चुकी है। तो अब मैं इसमें पूरा डाल दूँगी, क्योंकि ज़्यादा क्वांटिटी में तो मैंने कस्टर्ड लिया नहीं है। तो तुरंत डाल के और तुरंत इसको मिला लेंगे, मिला लेंगे क्योंकि हमें बीच में छोड़ना नहीं है जब तक ये कस्टर्ड पक ना जाए ना दूध में, जब तक इसको चलाते रहेंगे। नीचे बैठ जाएगा तो कस्टर्ड चिपक जाएगा तले में जाके, इसलिए इसको चलाते रहना है। तो इसमें थोड़ा सा कप में भी मैं दूध डाल के और इसमें निकालूंगी ताकि कस्टर्ड इसमें हमारा बिल्कुल भी ना रहे। तो मैंने इसमें मतलब पौन किला दूध है, क्योंकि इसमें हमने पानी भी डाला है, तो सब मिला के पौन किला दूध हुआ। तो इसमें मैंने क्या किया है, इसमें मैंने क्या किया है, एक चम्मच कस्टर्ड डाला है फुल भर के अच्छे से, जो खाने वाला स्पून वाला ना वो आपके सामने मैंने डाला है। तो इतना ही डाला है, यदि आप डेढ़ डेढ़ चम्मच भी डाल सकते हो, लेकिन थोड़ा ज़्यादा हम डाल देंगे ना तो थिकनेस में आ जाएगा। थिकनेस में आ जाएगा तो बादाम का टेस्ट तो कम आएगा और कस्टर्ड का ज़्यादा आ जाएगा, तो पूरा कस्टर्ड कस्टर्ड हो जाएगा। तो गाइस कस्टर्ड का टेस्ट ज़्यादा नहीं आना चाहिए, थोड़ा ये हम थिकनेस में लाने के लिए ही कस्टर्ड यूज किया है, इसीलिए हमने यूज़ किया है। इससे थोड़ा सा फ्लेवर भी थोड़ा अच्छा हो जाता है, लेकिन ज़्यादा कस्टर्ड अच्छा नहीं होता है। तो ये आप देखिए हमारा पकने लगा है, पकने लगा। जब तक इसको पकाएंगे तब तक इसकी मतलब दूध की कंसिस्टेंसी इस तरह की ना हो जाए जैसे ये थोड़ा सा थिकनेस में ना आ जाए, जब तक इसको पकाते रहेंगे। अच्छे से कस्टर्ड पक जाना चाहिए। जब भी आप समझिए कि कस्टर्ड अच्छे से पक चुका है तो ये दूध की जो कंसिस्टेंसी है ना थोड़ी चेंज सी होने लगी है। तो ये देख सकते हो कलर भी थोड़ा इसमें चेंज हो गया है। तो अब इसमें मैं क्या करने वाली हूँ, चीनी डाल दी, यानी शुगर। शुगर मैंने एक कटोरी ली थी तो थोड़ा सा मैंने बचा लिया है। तो आप कितना शुगर पसंद करते हो, ज़्यादा मीठा पसंद है या कम पसंद हो, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। लेकिन जब हम ठंडा पीते हैं ना तो उसमें मीठा ज़्यादा होता है, वही टेस्टी लगता है। यदि कम मीठा इसमें रह जाएगा ना तो ठंडा होने के बाद में उसे थोड़ा सा फीका फीका वाला टेस्ट आता है। इसलिए दूध थोड़ा मतलब चीनी थोड़ा ज़्यादा ही रखिएगा, मैं मेरे अनुसार तो, क्योंकि चीनी ज़्यादा रहेगी जब ही ज़्यादा ठीक रहेगा। अब थोड़ा सा दूध मैंने इसमें और निकाल लिया है। तो थोड़ा सा दूध कप में इसलिए निकाला था कि इसमें हम क्या है कि केसर के धागे डाल देंगे और थोड़ी देर से इसको रख देंगे ताकि इसमें और थोड़ा कलर अच्छा आ जाए। कलर भी अच्छा आएगा केसर के धागे से और थोड़ा टेस्ट भी अच्छा आएगा। तो इसमें क्या क्या है मैंने डाल दिया है, जो है ना कस्टर्ड वाला मतलब केसर वाला भी मैंने इसमें डाल दिए धागे। तो इसी टाइम डाल देना, मैं इसी टाइम डाल दूँगी। और ये धागे भी इसमें डाले हैं ना, उसका कलर भी अच्छा आ जाएगा इससे और badam shake में, और एक फ्लेवर भी अच्छा आ जाता है। जो इससे केसर के धागे डालने से एक फ्लेवर भी, टेस्ट भी अच्छा आ जाता है और थोड़ा कलर भी अच्छा आ जाता है badam shake का। तो ये सब चीज़ें डालनी है। के, केसर के धागे ना हो तो ऑप्शनल है, कोई ज़रूर नहीं है। सभी चीज़ें आप डालो जो मैंने डाली है, यानी केसर के धागे कोई ज़रूर नहीं है, आपके पास हो तो डालिएगा, ना हो तो स्किप कर दीजिएगा। तो इसको अच्छे से पका लेना है, बिल्कुल ये पक जाना चाहिए और एक जान हो जाना चाहिए, क्योंकि ये दूध अलग और वो अलग अलग दिखता है ना पानी जैसा, जब तक ऐसे नहीं करना है, थोड़ा इसमें थिकनेस ही आने लगे जब तक इसको पकाना है। तो इसलिए मैंने इसको अच्छे से पका लिया है। तो देख सकते हो गाइस, लगभग लगभग पक गया है। अब मैं इसको नीचे उतार लूँगी। तो अब मैं जो मिल्क शेक बना रही हूँ ना, वो ज़्यादा थिकनेस में नहीं, आप सोच रहे होंगी तो थिकनेस में हो तो क्या है कि मिल्क शेक कम लगता है, रबड़ी ज़्यादा लगता है, तो वो अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि उससे कोई मतलब ऐसा तो होता नहीं कि बादाम डाली हो उसमें कस्टर्ड ढेर सारा डल जाता है और फिर कस्टर्ड ढेर सारा डल जाता है तो वो दूध में अच्छा नहीं लगता है। तो इस तरह की इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और मैंने फ्रिज में रख दिया था ठंडा होने के बाद में। तो ठंडा होने के बाद में आपको फ्रिज में रख देना है और फ्रिज में बिल्कुल ही चिल्ड हो जाए। उसके बाद में मैंने कतरन डाल दी है ड्राई फ्रूट्स की, काजू, पिस्ता, बादाम, ये सब कुछ कट करके। और इसमें आपको पसंद हो तो ज़्यादा क्वांटिटी में डालिएगा, मेरे बच्चों को कम पसंद है इसलिए मैंने थोड़ा सा डाला है। अब मैंने दो बड़े बड़े गिलास ले लिया है। तो ये मतलब मान लीजिए तीन चार से पाँच गिलास के लब्बा बना था, लेकिन ये बड़े गिलास बहुत ज़्यादा हैं, ये डबल साइज़ के गिलास है, यदि दो दो गिलास एक में ही आ जा रहा है, इतने बड़े एक हैं, मतलब एक ही गिलास। तो इसमें मैंने अच्छे से भर दिया है और अब मैं इस पर ड्राई फ्रूट से गार्निशिंग कर दूंगी और दिखने में बहुत ही अच्छे लगेंगे, लुकिंग अच्छी लगेगी और हमारा badam shake तो दिखने में आपको अच्छा लग ही रहा होगा।
तो मैंने badam shake की ना ही ज़्यादा जैसे कंसिस्टेंसी ज़्यादा ना तो पतली रखी है ना ही ज़्यादा गाढ़ी रखी है। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा आपको किस तरह से पसंद है। यदि ज़्यादा गाढ़ा पसंद है तो आप कस्टर्ड की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा लीजिएगा। मैंने इसलिए नहीं रखा क्योंकि ज़्यादा थिकनेस में हमें पसंद नहीं है, तो इस तरह का रखते हैं ना वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आपके पास रोज़ एसेंस हो वाटर वाला तो वो भी डाल सकते हो, उससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर इसमें आता है। यदि आपके पास हो तो डाल लीजिएगा, इससे मिल्क शेक में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा बादाम मिल्क शेक में। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको ये मिल्क शेक देख के आपके मुंह में पानी आया है कि नहीं आया ये भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बना था, बहुत ही अच्छा बना था। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जाइएगा, मेरे चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। मिलता है।